Chupke Chupke Hindi movie reviews. Chupke Chupke 1975 में रिलीज हुई एक भारतीय हिंदी भाषा की कॉमेडी film है। यह Bengali film Chhadmabeshi की remake है, जिसे Hrishikesh Mukherjee ने डायरेक्ट किया था। इसमें Dharmendra, Amitabh Bachchan, SHARMILA Tagore, Jaya Bachchan, Om Prakash Asrani और Keshto Mukherjee हैं। संगीत S D Burman द्वारा रचित किया गया था। इस film को Dharmendra और Amitabh Bachchan के कॉमिक एक्ट के लिए काफी याद किया जाता है, जो उसी साल आई थी जब all time blockbuster Sholay release हुई थी। Dharmendra द्वारा अभिनीत प्रोफेसर परिमल त्रिपाठी एक वनस्पति विज्ञान के प्रोफेसर हैं, जिन्हें महिला कॉलेज वनस्पति विज्ञान भ्रमण के दौरान SHARMILA Tagore द्वारा निभाई गई सुलेखा चतुर्वेदी से प्यार हो जाता है। प्रोफेसर परिमल त्रिपाठी बंगले के चौकीदार को अपने गांव जाने में मदद करते हैं ताकि वह बीमार पड़ गए अपने पोते को देख सके। इस बीच वह बूढ़े आदमी की नौकरी की रक्षा के लिए बंगले के चौकीदार के रूप में खुद को छिपाता है। सुलेखा को एक दिन कवरअप के बारे में पता चलता है और वह परिमल के वास्तविक व्यक्तित्व को देखकर मंत्रमुग्ध हो जाती है। दोनों शादी कर लेते हैं। परिमल को शरारतें करना पसंद है और वह नियमित प्रोफेसरों के विरोधी हैं। दूसरी ओर सुलेखा Om Prakash द्वारा निभाए गए अपने जीजाजी राघवेंद्र से काफी प्रभावित हैं। वह अपने जीजाजी को अत्यधिक बौद्धिक मानती है और उन्हें अपने आदर्श के रूप में देखती है। परिमल सुलेखा द्वारा अपने जीजाजी की अत्यधिक प्रशंसा के कारण एक हीन भावना विकसित करता है और यह साबित करने का फैसला करता है कि वह किसी भी तरह से कम नश्वर नहीं है। इस बीच जीजाजी ने हरिपद भैया को एक पत्र लिखकर कहा है कि वह एक ड्राइवर भेजें जो अच्छी हिंदी बोल सके, क्योंकि उनका वर्तमान ड्राइवर जेम्स डिकोस्टा अनुचित बोली का उपयोग करता है। यह परिमल को जीजाजी को देखने और बातचीत करने का सही अवसर प्रदान करता है। परिमल प्यारे मोहन इलाहाबादी बन जाता है, जो एक मोटर माउथ ड्राइवर है जो अंग्रेजी भाषा से नफरत करने का नाटक करता है और इसलिए केवल हिंदी बोलता है। तो शुरू होती है गलतियों की कॉमेडी, क्योंकि परिमल और सुलेखा अनजान जीजाजी के साथ मजाक करते हैं।
पहले वे नाटक करते हैं कि सुलेखा अपनी नई शादी से खुश नहीं है, फिर वे यह धारणा बनाते हैं कि सुलेखा का प्यारे मोहन के साथ संबंध है, और यदि यह पर्याप्त नहीं था तो वे परिमल के लंबे समय के दोस्त सुकुमार सिन्हा को अंग्रेजी साहित्य के प्रोफेसर Amitabh Bachchan द्वारा अभिनीत करते हैं, अस्थायी रूप से परिमल के रूप में अभिनय करते हैं और उसे एक गंभीर और उबाऊ व्याख्याता के रूप में चित्रित करते हैं। परिमल के चरित्र के बिल्कुल विपरीत प्यारे मोहन की अत्यधिक परिष्कृत हिंदी, जीजाजी के भाषा के उपयोग को सही करने की उनकी आदत और जीजाजी को अंग्रेजी सिखाने में उनकी दृढ़ता, ये सभी जीजाजी को किसी भी अंत तक परेशान करने का काम करते हैं और कई हंसी प्रदान करते हैं। Asrani द्वारा अभिनीत परिमल के लंबे समय के दोस्त पी के श्रीवास्तव भी शरारत में शामिल हैं। Jaya Bachchan द्वारा अभिनीत उनकी भाभी वसुधा को नकली परिमल सुकुमार सिन्हा पर संदेह होता है कि जब वह अपनी पत्नी सुलेखा के करीब आने की कोशिश करता है तो उसके प्रति बेवफाई करता है। सुकुमार को वसुधा से प्यार हो जाता है, जो पहले मानता था कि वह परिमल है, लेकिन सुकुमार ने उसे सभी स्थितियों के मिश्रण के पीछे असली नाटक का खुलासा किया। पीके श्रीवास्तव की पत्नी लता श्रीवास्तव भी हालिया एक्स्ट्रा मैरिटल प्रेम संबंध को लेकर नाराज हैं। लेकिन अंत में सुकुमार और वसुधा एक मंदिर में शादी करते हैं, जहां हरिपत भैया प्यारे मोहन को खुद को मारने के लिए मजबूर करते हैं ताकि परिमल सतह पर आ सके। इस प्रकार जीजाजी पूरे अधिनियमन को समझने लगते हैं, अंत में स्वीकार करते हैं कि उन्हें वास्तव में बेवकूफ बनाया गया था। film इन मजेदार दुर्घटनाओं के समाधान के इर्द-गिर्द घूमती है।